नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इविद्या चैनल नमबर 9 पर मैं हूँ देवें दृत्रपाथी, इस सत्र में आज हम साइंस सब्जेक्ट पर साइंस सब्जेक्ट के अंतरगत ग्रेविटेशन यानि गुरुत्वा कर्शन पर बात करेंगे इसके अंतरगत आज दूसरा भाग होगा पहले भाग में कुछ चीजें आपने समझी हैं और जो रिमेनिंग टॉपिक्स हैं उनको कवर किया जाएगा आज की सत्र में और ये सत्र पढ़ाने के लिए हमारे साथ जूड़ चुकी है हमारी आज के एक्सपर्ट हम उनका परिचे आप से कराते हैं हमारे साथ हैं अंकिता यादो मैं जो की टीजी टी नैचुरल साइंस हैं साधिक खामपूर में मैं आपका स्वागत है आज की सजनल और दर्शकों जैसा कि आप जानते हैं इस इंटरेक्टि 559 और साथ ही साथ email address के माध्यम से भी आप अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं email address है dth.class9.cit.nic.in और आप यह भी जानते हैं कि इस session को आप YouTube पर भी देखते हैं YouTube पर यह live stream नहीं हो रहा है लेकिन बाद में इस recording को आप देख पाएंगे इस सत्र के इंतरगत जो आपको पा पार्ट में परट नया यह पिस चैपते हैं पना कृचर का प्रेशर के साथ किसाourd तो शुरू करता है अपना मास और प्रेशर के साथ तो सबसे पहले आप slide देखे, slide पे आपको दिखाई दे रहा होगा mass or weight तो हमारी starting यहीं से है, अभी mass or weight के बीश में क्या difference होता है तो जैसा कि आप जानते हैं, what is mass? Mass is defined as the quantity of matter inside an any object कोई भी चीज, जिस चीज से बनी होती है, उसके अंदर की जितनी quantity होती है उसको हम कहते हैं mass, क्या mass or weight सेम है? नहीं, what is the difference between both of them? आइए बात करते हैं weight की, आप slide पे देखिए, आपको एक man दिखाई दीरा होगा महाँ पे एक उस पे force लग रहा है, that force is the gravitational force so weight is nothing but the force, जो earth की gravity उस पे लगा रही है, उसको नीचे pull करने के लिए so this is the main difference between the mass and weight अब next बात करते हैं, क्या mass कभी भी zero हो सकता है? never, mass कभी भी zero नहीं होता और weight zero हो सकता है अगर किसी place पे या किसी space में gravity ना हो इसको more detail में जानने के लिए, मैंने tabular form में बनाया है इसे आप देखिए mass is defined as the quantity of matter in an object कि किसी भी quantity of matter जिसे बना है, उसको हम कहते हैं mass and weight is defined as the force by which the gravitational pull of the earth attract the object जो earth की gravity उसे attract करती है, downward में उसे हम बोलते हैं weight now, mass is a scalar quantity, what do you mean by scalar? scalar means it is nothing but it doesn't have any direction and weight is a vector quantity, that weight have a direction mass हमेशा constant रहता है, वो कभी भी change नहीं होता for example, एक ball का mass लीजी आप 5 kg है, तो वो 5 kg ही रहेगा आप उसे किसी भी space में लेके जाए, वो कभी भी change नहीं होगा लेकिन weight change होता है because of gravitational force gravitational force की वज़े से weight कहीं पे 0 होता है, कहीं पे maximum होता है, कहीं पे minimum होता है next, mass को हम denote करते हैं small m, जैसा कि हमने numerical में पढ़ा है हम हमेशा mass को measure करते हैं kg में तो वही उसकी SI unit है, that is kg kg अब बात करते हैं weight की क्योंकि gravitational force लग रहा है gravitational force हमेशा नीचे की downward direction में लगता है आप board पे देखे, f is equal to mg क्योंकि earth लगा रही है, तो g is nothing but the exploration due to gravity जो हमने last में पढ़ा था, last part 1 में कि इसकी value होती है 9.8 meter per second square और ये पूरी earth पे same होती है क्योंकि यहां पे बात हो रही है weight की और force की और force को हम measure करते हैं newton में तो इसकी SI unit होती है newton so this is the main difference between the mass and the weight I hope it's clear to everyone अब ये बात हो गई है sir, earth की के earth पे जो weight है वो क्या होगा that is f is equal to mg किसी भी body का आप मास लेजिए उसको 9.8 से मुंटिप्लाई कीजिए and you will get the weight of that body लेकिन क्या weight of object किसी मून के surface पे भी सेम होगा उसके लिए आप board पे देखिए, आपकी screen पे देख रहा है हमने last में किया था आपके पास gravitational force का first वाला example wm, m यहाँ पे हम denote कर रहे हैं moon के लिए और e हम denote कर रहे हैं यहाँ पे earth के लिए तो universal law of gravitation का formula लगाया हमने पहले moon के लिए so wm is equal to gmm m divided by rm by square यह r मैं आपको बता दू, it is the radius between the two objects जो हम last part में कर चुके हैं same ही हम e वाले के लिए लिखेंगे e is for earth जब दोनों equation को हम divide करेंगे and all the values are given to you आपको यह याद करने की जुरत नहीं है यह आपकी बुक में already given है तो जब आप इन values को put करते हैं wm divided by we you will see that it is nothing but equal to 1 by 6 यानि moon पे जाके किसी भी body का weight अर्थ की weight से 1 by 6 हो जाएगा यानि उसका 1 by 6th part वो measure करेगा moon पे जाके तो यह हमारा formula बन जाता है wm divided by we is equal to 1 by 6 इसका मतलब यह कि अगर उदारण के तोर पर हम किसी 60 kg की वस्तू को सर हम वेट की बात कर रहे है newton तो हम अगर यहाँ पे measure करते हैं suppose मैं आपको बताती हूं यहाँ पे रेखे अगर कोई weight यहाँ पे w e है 60 newton है वो earth के ऊपर यहाँ पे e है हमारा earth और हमें moon पे निकालना है तो हम earth के weight को divide by 6 कर देंगे यानि 60 divided by 6 so it comes out to be 10 newton यानि किसी body का weight अगर earth पे 60 newton है तो वो moon पे जाके सिर्फ 10 newton रह जाता है तो आपको यह formula याद होना चाहिए कि w m is equal to 1 by 6 of w e आईए अगे बढ़ते हैं यह तो बात हो गई अब हम बात करेंगे thrust और pressure के बारे में thrust पढ़ने से पहले हम बात करते हैं pressure की जितना force एक unit area पे लगता है उसे हम कहते है pressure for example यहाँ पे मैं pressure लगा रहे हूं तो जितना area यह cover कर रहा है यहाँ पे दिखेगा आपको clear जितना area यह cover कर रहा है unit area that is the pressure that is the pressure तो force जितना area unit area पे लगता है उसको हम बोलते है pressure अब यहाँ पे एक term है उपर thrust thrust का क्या मतलब है अगर वही force perpendicular direction में एक direction के साथ आजाए perpendicular direction में लगे तो हम बोलते हैं वो thrust है तो force is same as thrust, force और thrust में कोई difference नहीं है बोथ हर same लेकिन जहाँ पे direction आजाती है perpendicular direction उसे हम बोलते हैं thrust तो आप slide पे देखिए force is defined as, pressure is defined as the force per unit area and pressure को हम denote करते हैं capital P से so हम इसको लिख सकते हैं thrust by area और force by area बोथ are the same things क्योंकि force की बात हो रही है it is noted by the F और area हमको पता है कि हम निकालते हैं A से so इसकी ऐसा unit बन जाएगी newton per meter square और इसको बोलते हैं pascal या तो आप newton meter per square लिखिए या फिर आप pascal लिखिए बोथ are the same thing अब paper में questions आता है what is the 1 pascal अब 1 pascal को कैसे define करते हैं जब 1 newton force लगता है 1 meter square area पे that is called the 1 pascal I repeat जब 1 newton force लगता है 1 meter square area पे that is called the 1 pascal I hope it's clear to everyone this is the thrust and the pressure अब इसको और understand करेंगे एक diagram के साथ आप first diagram देखे यहाँ पे आपको एक nail दिख रही है और एक thumb दिख रहा है तो pressure लगा रही है और यहाँ पे formula है आपका P is equal to F by A जितना area जादा होगा उतना pressure कम होगा जितना area कम होगा उतना pressure जादा होगा दोनों आपस में inversely proportional है ठीके एरिया बढ़ेगा तो 4 pressure घटेगा एरिया कम होगा तो pressure बढ़ेगा अब इसका थूड़ा सा example लेते हैं हम daily life से ठीके तो first example है आपके पास screen पे आपने घर में देखा होगा कि आपके पास knife होती है उनकी sharp edges होती है वो sharp edges किसली होती है कि ताकि small area पे large force लगा के उसी cutting को हम easily कर सके इस इस फर्स एक्जाम्पल ना सेकेंड एक्जाम्पल के तरफ चलते हैं सेकेंड एक्जाम्पल में आपने देखा होगा कि स्कूल बैक्स हैं स्कूल बैक्स के ज शोल्डर पे कम लगे area को surface area and contact को increase करके जितना ज्यादा area होगा उतना ही pressure बच्चों के shoulders पे कम होगा क्यूंकि हमने पीछे पढ़ा है अभी के pressure is inversely proportional to the area तो जितना ज्यादा आपका area होगा उतना ही pressure कम पड़ेगा अब last example हम लेते हैं nail का आपने nail देखा होगा nail की जो point होती है वो बहुत ही sharp होती है बहुत ही कम area होता है उसकी tip जो है बहुत sharp इसलिए बनाई जाती है ताकि वो easily dive कर जाए surface के अंदर by making the area small the pressure will be more so these are the few examples from the daily life we use the thrust and the pressure so I hope it's clear to everyone अब यह हम बात कर रहे हैं यहाँ पे solid के बारे में कि solid pressure लगा रहा है solid में thrust है force है तो क्या fluid जिसमें हम gas और liquid को include करते हैं क्या वो भी pressure लगाती है yes of course जिस surface पे वो होती है और जहां container में रखा जाता है उसके प्रेश बॉल्स पे वो हमेशा एक pressure लगाती है इसको समझते हैं आईए आगे now इसको समझने से पहले आप यह देखिए कि हमारे पास एक buoyant force आपको दिख रहा होगा वहाँ पे कुछ चीज़े float कर रही है कुछ चीज़े sink कर रही है so let us understand by taking an example आप एक glass of water लीजिए उसमें आप एक cap डालिए cap जो है वो आपके float करेगी वो कभी भी sink नहीं करेगी और same चीज़ के लिए आप एक ball लीजिए heavy weight की और उसको डालिए now it will goes down ये sink कर गई ऐसा क्यों हुआ gravitational pull तो नीचे था ठीक है तो ball को नीचे उसने खीश लिया लेकिन cap को उसने क्यों नहीं नीचे pull किया ऐसा किसलिए हुआ कि वो जो ball थी वो नीचे रह गई और जो आपके cap है वो उपर रह गई ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि pressure लग रहा है यहाँ पे fluid यानि पानी भी अपना एक pressure लगा रहा है एक force लगा रहा है जिसको हम कहते हैं buoyant force और वो force हमेशा लगता है upward direction में जब पानी direction उपर होती है तो upward direction में लगता है that is called the buoyant force और हम पढ़ चुके हैं कि gravitational force हमेशा कहां लगता है नीचे की तरफ अब इसमें भी दो case है screen पे आपकी PPT में देखिए कि जब भी आपका buoyant force जादा होता है as compared to gravitational force तो चीजे float करती हैं जैसा कि इस case में हो रहा है ठीक है यहाँ पे आपका जो यह cork है यह float क्यों कर रहा है क्योंकि यहाँ पे buoyant force जादा है as compared to gravitational force लेकिन ball के case में क्या हो रहा है यह sink कर गई क्योंकि यहाँ पे gravitational force जादा है as compared to buoyant force तो buoyant force कम है और gravitational force जादा है तो यह इसको नीचे की तरफ पुल करेगा और यह सिंग कर जाएगी अब कुछ चीजे होती हैं जो ना तो सिंग करती हैं और ना फ्लोट करती हैं वो बीच में रजाती हैं ऐसा इसलिए होता है कि जब ग्रेविटेशनल पोर्स और बायंड पोर्स आपस में सेम हो जाते हैं उस टाइम पे ना तो चीजे फ्लोट करती हैं और ना ही सिंग करती हैं ना वी गो बाक तो पीपिटी इसका कोई एक्जामपल हम ले सकते हैं आप उसको पुट करेंगे आप देखेंगे कि वो हाफ मर्ज है और हाफ वो डिप है आप घर पे जरूर करके देखेगा आपको कुछ चीजे ज़रूर फाइंड होंगी जो आधे डिप होती हैं और आधी मर्ज हो जाती हैं ना लोकेट पीपिटी अब यह सारी चीजे जो पढ़ी हैं आपने इससे एक चीज़ क्लियर हो गई कि बाइंड फोर्स डिपेंड करता है डेंसिटी के ऊपर तो डेंसिटी क्या होती है सबसे पहले हम यह देखते हैं उससे पहले मैंने आपके लिए श्लाइट पर बहुत ही क्लीरली लिखा हुआ है यह आपे के बाइंड फोर्स अर्ज़र जाहँ है ग्रैविटेशनल फोर्स से तो अबजेक्ट हमेशा फ्लोट करेगी और बाइंड फोर्स अगर कम है ग्रैविटेशनल फोर्स जादा है तो अबजेक्ट हमेशा सिंग करेगा तो यह उस अबजेक्ट के कमपेरिजन में बात करें नहीं होता है हर किसी के उपर कोई भी अबजेक्ट आप लोगे अगर किसी भी अबजेक्ट का बाइंड फोर्स अगर जादा है तो वो उसको उपर की तरफ पुल करेगा अगर उसका बाइंड फोर्स कम है तो वो ग्रैविटेशनल फोर्स जादा हो जाएगा तो उसे नीचे की तरफ पुल करेगा तो सबसे पहले हम बात करते हैं, what is density, यह clear होना चाहिए, density is defined as the mass per unit volume, per unit volume, that is mass divided by volume, as you can see on the screen, and its SI unit is the kilogram per meter cube, So, now get back to the last slide, अब जब हम बात कर रहे हैं, यहां पर object की, water की, तो हम density ले रहे हैं, तो हम बात करेंगे, अब with respect to water, कि an object can sink or float on water based on its density with respect to water, अब objects having density less than water, जिस object की density, पानी की density से कम होती है, for example, cork, यानि धक्कन जो हमने भी लिया था, तब वहां पर चीजे क्या करती हैं, float करती हैं, और objects having density higher than water, जिन objects की density, पानी की density से ज़्यादा होती है, तो वो sink कर जाती हैं, जैसे की ball, अभी मैंने आपको example लेके दिखाया है, अब आप next में देखिए, एक और example आपकी screen पे है, cork है और एक nail है यहाँ पे, तो density of cork, जब density of cork कम है density of water से, तो वो float कर रही है, वो उपर तैर रही है, और जब density of nail, यानि कील, उसको हमने पानी में dip किया, वो क्या कर गई? सिंक कर गई, because its density is more than density of water, नाउ, यह सब पढ़ने के बाद, हमें दो चीजे बहुत क्लियरली अंडरस्टांड हो गई है, कि जो by and force है हमारा वो depend करता है density of liquid के उपर and volume of the object के उपर, तो हमारे पास दो चीजे हैं कि by and force किस चीज़ पर depend करता है, density of the liquid and the volume of the object के उपर, आएए चलते हैं, आगे, एक और example मैं लेना चाहूँगी, यहाँ पे log of wood का, यह बात करी हमने ball की, ball जो थी वो आपकी नीचे सिंक कर गई थी, ठीक है, लेकिन same case अगर मैं यहाँ पे piece of wood डालू, क्या होगा piece of wood को, आप पानी में उसको dip करके रखिये, जब तक आप उस पे force लगाते रहेंगे, तब इस case में क्या हुआ ऐसा कि वो उपर आ गया, because वहाँ पे जो weight of the log of wood था, जो स्टुकड़ा था wood का, उसकी volume as compared to water बहुत कम थी, तो वहाँ पर जो gravitational force था, वो कम था और by and force जो था वो जादा था, इसलिए वो उसको उपर ले आया, यह बहुत important question है, I hope it's clear to everyone, now let's come to the Archimedes principle, इ आपने एक 7 kg का यहाँ पे एक स्टोन लिया और उसको मेजर करने के लिए यहाँ पे एक मशीन लगाई है, उसमें कितना दिखा रहा है, यहाँ पे 7 kg, ठीक है, अब आप उसको धीरे धीरे पानी में डिप कीजिए, जैसे ही आप उसे डिप करेंगे, आप देखेंगे कि कु तो अर्किडमिस प्रिंसपल कहता है कि अगर किसी बॉड़ी को आप फुली या पार्शली किसी भी पानी में डुबोते हो, that is immersed करते हो, तो उस पे लगने वाला बायन फोर्स और जो उसने पानी को डिस्पलेस किया है, वो दोनों equal होते हैं, I repeat, वो कहता है कि अगर किसी तो आप पानी में डिप करते हैं, पार्शली या फुली, तो उस पे लगने वाला बायन फोर्स और निकलने वाला पानी का वेड जो उसने डिस्पलेस किया है पानी, that both are equal, now see, 2 kg बायन फोर्स लगाया, और वहाँ पे रीडिंग में भी पानी जो डिस्पलेस हुआ था, वो जो स्टोन था उसका वेड भी 2 kg कम हो गया, 2 kg इसले कम हो गया, क्योंकि बायन फोर्स जिस्पलेस किया, उत्मा ही उसने फोर्स लगाया, now look at the screen, इसकी डेफिनेशन हम एक बार देखते हैं, according to the academic principle, when a body is immersed fully और partially in a fluid, it experiences an upward force that is equal to the fluid displaced by it, यानि जितना पानी वो वहाँ से निकालता है, वो उसके बायन फोर्स के बराबर होता है, as you can see on the screen, 2 kg बायन फोर्स है, और 2 kg उसने वाटर डिस्पलेस किया है, now उसका वाटर जो था, उसका जो वेड था, वो भी 2 kg इसले कम हुआ है, क्योंकि उसका बायन फोर्स जो था, महाँ पे कितना हो गया है, 2 kg हो गया है, I hope it's clear to everyone, now, इसकी एप्लिकेशन कहां पर है, अक्रिमिस प्रिंसिपल को हम कहां यूज करते हैं, number one, it is used in designing ships and submarines, submarines को और ship को डिजाइन करने में, अक्रिमिस प्रिंसिपल को ही हम यूज करते हैं, second रहे नाता हैं, lektometers और hydrometers, lektometers और hydrometers में भी हम अख्यदिमिस प्रिंसिपल का ही यूज करते हैं, because it defines purity of sample of milk होता है, lektometers में, और hydrometers होता है, किसी की density निकालने के लिए, तो आपने ये देखा होगा, पूरे उसमें, कि हमने water को ही क्यों लिया, as a reference, हमने water को ही क्यों चुन तो हम उसे as a reference, in calculation हम किसी की भी density निकालना हो, कुछ भी हमें बाइन फोर्स निकालना हो, या ग्रेविटेशनल फोर्स से कमपेरिजन करना हो, बहुत एजी हो जाता है, because water is a universally present at everywhere. Now I have given some homework for you also, please do try at home, these are the four questions, बहुत ही simple है, you can try at home, और जो भी आपको questions अगर पूछने हो, कोई doubt हो, तो आप comment box में डाल सकते हैं. जी, और comment box के साथ साथ, जैसे कि आप जानते हैं कि हर class के लिए एक email address है, email address आपको मैंने शुरुरूआत में भी बताया था और फिर से एक बार repeat कर देता हूं, इस पर आप अपने queries या questions लिख सकते हैं, और जो home work के लिए दिये गए है, screen पर आप देख सकते हैं, यह home work का आप note कर सकते हैं, और बहुत जैसा कि मैंने समझाया है चीजों को, उसके अनुसार आप इन सवालों को हल कर सकते हैं. उम्मीद करते हैं कि आज का session हमारे जो students हैं, छात्र हैं, उनको अच्छे से समझ में आए होगा, और चलने से पहले मैं आपसे पुछना चाहूँगा कि इस chapter के अंतरगत, कुछ और आप कहना चाहेंगे छात्रों से? इसमें जो आपके questions दिये गए हैं, question number one and question number four, अभी जो आपको मैंने by-end force और gravitational force पढ़ाया है, यह दोनों questions उसी पे based हैं, कोई भी numerical नहीं है, सिर्फ conceptual questions हैं कि by-end force कहां लग रहा है या upper direction में लग रहा है, gravitational force जो है वो downward direction में लग रहा है, these all five are the conceptual questions and you have to try it at home. Now I can read you one, for example, in what direction does the by-end force on an object immersed in a liquid act, के by-end force कौन सी direction में लगता है, it is very simple, I clearly told you के by-end force जो है हमेशा upward direction में लगता है, और gravitational force जो होता है वो हमेशा downward direction में लगता है, so next question number two and three and four, जो है, please do try at home, please write it down, and कुछ भी क्वेरी हो तो आप comment section में डाल सकते हैं, और gravitational force और band force के बारे में जिस तरह से ball और उसके कैप का अपने example दिया था, उससे मुझे लगता है कि आप वो downward का मतलब समस्क्राइब आप भी ट्राइ कीजेगा, एक hollow ball लीजे गया और एक बिल्कुल heavy ball लीजेगा, आपको clear होगा difference कि hollow ball जो होगी वो आपकी float करेगी, और heavy ball जो होगी वो आपकी डाउनवर डारेक्शन में सिंग कर जाएगी, तो कुछ चीजे फ्लोट करेंगी और कुछ चीजे सिंग करेंगी, और tennis ball बीच में रहेगी, तैनिस ball हाँ, उसका example बहुत जरूरी है, आप जरूर ट्राइ कीजेगा, तैनिस ball लीजेगा, वो हमेशा न वो फ्लोट करेगी और और वो सिंग करेगी, वो हमेशा एक्वल रहता है, उसके लिए, चलिए, तो उम्मीद करते हैं, हमारे जो 9th class के students हैं, उनके लिए आज का जो chapter था, वो अच्छा रहा होगा, और उनको gravitational force या फिर mass और density इन सब चीजें के, इन सब factual scientific चीजेजों के बारे में समझ में आया हो students के साथ इस chapter को share करने के लिए और उन्हें पढ़ाने के लिए, और दर्शकों आप सभी का भी बहुत-बहुत धन्यवाद, इस session को आप live नहीं देख पाए हैं, लेकिन बाद में आप देखेंगे YouTube पर NCRT official, और उम्मीद करते हैं, कि आपको ये ठीक लगा होगा, और comment box में आप अपनी प्रतिक्रिया इस सत्र के बारे में जरूर दीजे, बने रही है लगातार इविद्या चैनल के साथ, इविद्या के साथ अगला जो करेक्रम होगा, वो class 9 के लिए ही है, और इसमें maths पढ़ाई जाएगी, और maths के इंतरगत, quadratic equation इसका भी दूसरा भाग आज आप पढ़ेंगे, अब दीजे मुझे यानि देवेंद्र त्रिपाथी के वनुमती, इस सत्र को समाप्त करने की, नमस्कार.